हाँ दूसरे के खरके च्ट पे चड़के और वहां से वहां जंडा उतारके फेकना और वहां भगवा जंडा लहराना को हैँ इसकी इजादत कौन सा कानून दे रहा था और पुलिस उस समय कहा थी उससमय यह भी दिख रहा है कि WHOO भीड है वहाँ पर अकेला वेक्ति नहीं है भीड है और भीड जो है उसमें से कई लोग वीडियो भी बना रहे थे उसी में से किसी ने वीडियो निकाला होगा वारल किया होगा तो इंटेंशन साफ है कि कैसे भड़का अगर यह आज कल सोशल मीडिया मुबाइल नहीं होता त मुशलमान शुत्र खुब चल ला था ना मान समचली मुशलमान मंगल सुत्र योगि जी विड saty घा और यहां उप आ Israelites कुछ और हिंदू मुस्लिम जब तक नहीं करेंगे तब तक इनके पास पेट में नहीं बसता है खाना किसी भी बड़े आदमी का बेटा किसी मंतरी का बेटा किसी बड़े धनाडे का बेटा जो धर्म की रक्षा का दावा ठोक रहे हैं लोगों कह रहे हैं धर्म की रक्षा करो उनका बेटा किसी धर्म की रक्षा क जाओंगे कि जिस तरीके से देश में अभी जो दंगे हो रहे हैं बहराईश का मामला जिस तरीके से बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है हमारे देश में और जिस तरीके से समाज को मैसेज जा रहा है इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे और जिस तरीके से डीजे में ग तो यह डीजे रोकना और इस तरह के स्लोगन जिसमें गाए जाते हैं उसको रोकना पुलिस प्रशाषन राज प्रशाषन के लिए कितने मिनट का काम है यह तो आठवी का बच्चा भी बता देगा ना दो मिनट का काम है इसके बावजूद अगर खुले आम इस तरह के गाने बजाय जा रहे हैं या खुले आम इस तरह के नारे लगाये जा रहे हैं अशलील के सासत भड़काओ गीत भी बज रहा है तो जब बार बार यह हो रहे हैं तो इसका मतलब तो साफ है न कि कहीं न कहीं से शह है उसको मिला है यह स्टेट स्पॉंसर्ट है एक तरह से सब्सक्राइब के सरकार है इतने भीड जा रहे हैं बहरायाज में पुलीस नजर नहीं आ रहे हैं कहा पुलीस चट पे चड़ गया वहाँ पर जंडा उतार रहा है छंडे गार रहा है एं तो यह बगेर पुलीस को कुछ आईडिया नहीं था सी आइडी में इनफर्मेशन न जी अच्छा कही ना कही ये खबरे आ रही है कि जो भी यहां इस्तिती उत्पन हुई है वो डीजे पे जो गाने बज़े हैं भड़काओं गीत बज़े हैं जो अश्लील गीते बज़ी है उसके वज़े से हुई है आप क्या कहना चाहेंगे उन खासकर गीतों पे जो अभी भाशन दे रहे थे लोगसभा में मुसलमान मंगल सुथ्र खुब चल आथा न अमां समचली मुसलमान मंगल छूस यहोगी जी भी वह इसाओं भाषन देते हैं और इनका USP समीधा नहीं है इनका USP कुछ और हिंदू मुसलिम जब तक नहीं करेंगे तब तक इनके पास पुलिस एक्शन में नहीं है। कि और 12 तारीक को मोहन भागवत का जो बयान है। उससे पूरा सवाल या निशान पुलिस प्रशाषन राजय सरकार की मोडस अपरेंडी उस पे खड़ा होता है। बहुत सारे मुद्दों पर आंदोलत रते हैं। आपको पता है कि अगर दिल्ली इनवस्टी गेट पर एक धरना लगाना हो तो पुलिस पर्मिशन और पर्मिशन के बाद एसे चो से लेके और कि इसे लोग फोन करके दस बार पूछेंगे कि बाई कितने लोग आएंगे कौन वक्ता हैं जंतर मंतर पर करो तो पर्मिशन आज कल देने में दिक्कत कर रहा है पर्मिशन दे भी देगा तो पचास तरह के सबाल उठते हैं जब एक छोटा सा जो कि इदम ही शांती पुर्ण तरीके से धरना पर दर्शन करते हैं उसके लिए इतनी फॉर्मिटी है यहां पर और वहां पर इतना वरा प्रसेशन निकल ला था किस रूट का कहा क्या पर्मि किसी ओ तो उसका पर्मिशन किस ने दिया कि उसी रूट से प्रसेशन जाएगा दूसरा है कि हमने कल एक वीडियो देखा सोचल मीडिया पर काफी वीडियो तैर रहा है जिस आध उसी लड़के की हत्या हुई है कि कि दूसरे के छत पे चड़के आप प्रसेशन निकालने ग प्र कराना इसकी इजासत कौन सा कानून दे रहा था और पुलीस समय कहां थी समय यह दिख रहा है कि अजब करणी पर पके वुरके हो अकेला वेक्तशी नहीं hallway भीड है और भीड जो है उसमें से कई लोग वीडियो भी बना रहे थे उसी में से फिसी ने वीडियो निकाला हो गारो तो इन्टेंशन साफ है कि कैसे भढ़का अगर यह आज मेडिया मुवाइल नहीं होता तो कभी पता भी नहीं लगता कि आखिर किसने कैसे क्या किया दूसरी बात कि देश में पिछले 2014 में मुझे याद है मुझफर पूर घटना याद हो का आप लोग को मुझफर नगर सौरी मुझफर नगर घटना कि आखिर उस संपरदाइक महौल बनाने से फायदा किसको होता है पहली बात प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का भाषन देखिया लोग सबा चुनाव के दौरान सयकरो बार मुसलमान मंगल सुत्र तुमारा हक खा जाएंगे मंगल सुत्र ले लंगे मुसलमान कितनी बार आया नफरत वाले भाषन थे देश का वजीर प्रधान मंत्री भाषन कह रहा था क्या चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोट ने सुवो मोटो कोई आक्षन लिया किसी ने कोई सवाल उठाए एक्सेप्ट कि आप लोग हमारे जैसे कुछ लोग आम लोग जब देश का प्रधान मंत्री ही संपरदाइक नफरत फैलाए तो जाहिर है कि पोलिटिकल लाब उनिक होना है जब योगी जी कह रहे हैं कि बटोगे तो कटोगे किसको कह रहे हैं हिंदू को बोल ले ना हिंदू में कौन कोन है हिंदू दलित भी होगा पिछडा भी होगा जाटव होगा बालमिक्की होगा यादव होगा कुर्मी होगा तुमिंट पर इस लड़ी का पानी लेके हम तो बार बार प्रित समाज को कह रहे हैं कि कभी अपने घर पर इनको मत बुलाओ बोलो कि चुनाव के समय आये हो तो कम से कम अपने घर पे मुझे बुलाओ अपने सोफा पे बैठाओ अपने वाश्रूम का इस्तवाल करने दो अपने डाइनिंग टेबल पे खिलाओ तब न समरस्ता बनेगी तो सब नरसे गान जी एक मिनट एक में ठर जाए अब पूरा कंप्लीठी कह दता हूं उसके आपके बाद सवाल नहीं रहेंगे तो यह जाती वेवस्ता ही कहां सोर्स क्या है मनुश्मृति है न तो मनुश्मृति किसके खिलाब लिखा गया है मुसलमानों खिलाब लिखा गया और?не,не धुल, इसलिएव एकिलाब लिखा गया है। system âyोक किसी एकिलाब लिखा गया है इसके बारे में लिखा गया है दो रिप उख वह हिंदू के बारे लिखा गया है आज योगी सहाब है मुवन भागवत यह कैदे हाँ मनुस्विर्ट कॉ वे लिखा गया है कि इसको क्या खाना चाहिए किनी सजा मिलनी चाहिए तो जिस हिंदू की कि बात कर रहे हैं एकता की तो कम से कम आप यहां हद्थ भागवत आट तो उस घोडी पर चरने पर पीट देता है मार देता है अधिकारी पुलिस अधिकारी को भी पुलिस का प्रोटेक्शन लेना पड़ता है अगर दलित अधिकारी है तो उस पर भागवत नहीं बोले बोले बुलेट पर चरने पर किसी को टेंशन हो जाती है इस पर तो नहीं बोलते हैं है कि एलेक्षन जब आएगा तो एक्ता एक्ता की बात होगी हम चाहते ही बटा हुआ है हिंदू समाज और इसकी जड़े धर्म शास्त्र में है यह मैं थोड़ी करा उनका धर्म शास्त्री कह रहा है बाबा साब ने विस्तार से लिखा है यह बाटने वाला और कोई नहीं वही कि एलेक्षन के बाद पिटाई शुरू हो जाती है एलेक्षन तक मरहम लेके सब घुमता रहाता है काहीं हिंदू एकता लगाओ भाई सबको जरा बरनोल लगाओ तरह ता कहीं कहीं जला हुआ पिछली बार पीटे थे भाई एक बाब बताओ जाके नरंदर मोदी साहब सब्सक्राइब करंदर सब्सक्राइब को ही तो यह कुनाओ जो जो जितना प्यार से बात करें विए उससे सब्दान रहे गां मैं तो यह कह रहाँ हुआ कि जो बहराइच अभी चुनाव दस नौ पर अभी घोष्टनाव यह ना उप्चुनाव के समय ही यह सब एक तरह से प्रायोजी था यह मेरी समझ नहीं तो इतनी बड़ा सुवा है उत्तरपड़े इतना बड़ा पुलिस महकमा है वह कंट्रोल नहीं हो सकता था यहां आप एक रैली निकालते हैं दिली इनवस्टी में यह गेट में हम लोग बैठे रहते हैं 300 पुलिस फोर्ट रहता है और इतनी बड़ी रैली ही आप जानत नहीं बोलेंगे अच्छे दिन आएंगे कभी नहीं बताएंगे वह पूरा आप दिली में प्रोटेस होता सारा विडियोग्राफिय होता हम लोग भाषन करते हैं वीडियोग्राफियोग्राफिया पुलिस का तो वहां पर इतना बड़ा प्रोश्चन था उसकी वीडिडिय अगर यह तत्य सही है तो कैसे वहां चला गया क्या पुलिस नहीं थी आपके घर में कोई आदमी ऐसे घुच जाएगा आप क्या करेंगे अब क्या हुआ नहीं हुआ आप लोग के सामने और मैं समझता हूं कि जब जब चुना होंगे इसलिए कम से कम नहाएं पसंद लोग और दलित पिषडों को तो इससे दूरी रहना चाहिए अपने बच्चों को पढ़ा हुराओ यार इसी नौकरियों करी खतम हो रहा है नही जाना कि यह चुनाओ के समय सब होता है हिंदू कुछ नहीं जातियों का समूव है यहीं हिंदू है हिंदू टर्मलोजी भी 19 संचरी का है इक हां धर्म शास्त्रम का हिंदू लिखा हुआ है इस अब ढकने के लिए चादर उढ़ाने के लिए है दलित पिषडों अपने आर् कि रख्षा का डावा ठोक रहें लोगों कहरें धर्म की रख्षा करो उनका बेटा किसी धर्म की रख्षा करने गया है इतना समझने के लिए काप्या तभी विभी तुम्हारे आँके नहीं खुल नहीं है तुम्हेरा कोई भला नहीं कर सकता किसी बड़े आदमी मंत्री का डाने जरूर पहुझ जाता है कर दो इतना खासन को यह बात नहीं समझ में आ रही है तो इनका कोई भला नहीं कर सकता है बले अच्छा इंजाम कर रहा सारा प्रैविटाइज कर दे रहा है इतना महंगा हो चुका है या पर नहीं पाएंगे तो सब इसे पूछे नहीं बजा सकते हैं अग्रेजी में अपना चेहरा दिखाईया उसी तरीके से जात बताव नियम बताएंगे धर्म बताओ नियम बताएंगे तो इनसे आप अपयक्षा क्यों कर रहे हैं आप गुलवलकर जो है वह इनका समिदान एक तरीके से आप जाके उसमें पढ़ियर मुसलमानों के बारे में क्या लिखा है इसायों के बारे में क्या लिखा है कमिनिष्टों के बारे में क्या लिखा है अब एक हनुमान अभी बैठे हुए है हनुमान बीच-बीच में उचल कुद मचाते हैं लेकिन वो अगर रिजर्वेशन खतम हो रहा है तो पासवाल लोग को मिलेगा क्या जो रक्षक बनके घूम रहे हैं इसलिए दलित सब को सचेत कर रहे हैं कि रक्षक बनके घूम रहे हो जब सब खतम हो जागा तो बच्चे तुम्हारे स्कूल भी ना जा पाएंगे अब आप ऐसे गाने आ गए कि राम राम चल लाएंगे मुल्ले काट जाएंगे बहुट चल लाय हाँ जगह हो अंस्य व्रियर नेत्र का हलाद नहीं महाराज गन्सर मकुछ जग है वह डूमर्यागंज वहां गये थे वहां भी देख रहे थे रास्ते पर यहीं गाना बज रहा था हम लोग शरीफ की तरह अपना गारी साइड में कर लिए कि इतने बड़े-बड़े बहादूर सेनापती यहां सड़क पे हैं बहुत बड़े-बड़े सनापती घर में खाने का ठीक नहीं होगा अगड़ी तो कटेगी नहीं मुल्ले काटे जाएंगे चीटी तो मरेगी नहीं वहीं भीड हटा दो अजरा अकेले साइड में पूछना था जा गाव तो कैसे गा रहे थे हैं असली राम भाग तो वही है सर गाव जरा जैसे हमको भी मालों कोई धंकी देता है तो हम लें धं नहीं नेपोलियन बोनापाट बनके घूम रहे हैं घर में पता लएगी घर में गया तो मा अब पिता जी सोटा लेके डंडा लेके पीछे पड़ी हुए कमाता काहिं नहीं है तो वहां भी बज रहा लेकिन उसको राज्किय संरक्षन है कोई पुलीस पुलीस कुछ नहीं कर पुलीस